एलोगाइस कैसे आप सबाज हम बनाने जा रहे है अलू के कटली जै इसके लिए लिए बताकिस यह ले लिया है लगके जो बदेंगे है और नमक है अपने स्वादन उसार अद्रक लंका पेश्ट है घरम मसाला है पूका मिर्चा हुआ है और यह हल्दी पॉडर यह देखिए प्याज है धनिया पती है और यह टमाटर तो हम गयस जला लेते हैं देखें गयस जला लिए है अब गयस जला कर पड़ाई उस पर हम रख दिये हैं अब इसी में हम तेल डाल देंगे तेल डाल देए है तेल हमारा अची तरह से गरम हो जाएगा तब इसी भी हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा देखें थोड़ा सा हम जीरा डालेंगे द्राइगे थोड़ा जीरा अब ढालेंगे पीयाज अची तरह से हम भून लेंगे थोड़ा अची तरह से लाल कर लेंगे ताब इसी में हम डालेंगे टोमाटर अब इसी में हम अदरक लसुन का पेस्ट डाल देंगे, डाल के इसको अच्छी तरह से हम चलाएंगे, अब इसी में हम बुका हुआ मिर्चा, हली पाउडर और ये गरम मसाला और ये है नमक स्वादा मुसार सब इसमें डाल देंगे, डाल कर अच्छी तरह से हम फटानिगे, अब इसी में हम डाल देंगे, आलो, दाल के इसको अच्छी तरह से हम चलाएंगे, कि इसी तरह बनाईएगा बहुत टेश्टी लगता है यह अब इसको हम चला करा धक्त पकाने पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे इसी तरह यह पकेगा दीमे दीमे आसे इसको हम पकाएंगे इच्छी तरह से इसको चला चला कर पकाएं में इसमें पानी बिल्कुल हम डाले ते लिए मेरा यह फूप अच्छी तरह से नहीं केहार इसकी को ठीमे लिएί डालकर अब इसकार हम चलाएं. यह सब्जी मेरा बन के रेड़ी हो गया है. अब इसकार में रिकाल लेते हैं. देखिए गईस, हमारा अलूक कतली बन के रेड़ी हो गया है. अगर यह रेसिपी आपको अच्छी लगी हो, तो बेरे चैनल को लाइक से रहें सब्सक्राइब करिएगा अब मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तरल के लिए अल्ला हापिस